जोर से एक बारी भारत मता का जैकारा लगाएंगे भारत मता की इंकलाब वन्दे आपके बीच में आने के दो मकसद है एक तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि आपने इस देश की तकदीर और इस देश की दिशा बदलने का काम किया इस देश की राजनीती बदलने का काम किया भारत मा को आप सब लोगों के उपर गर्व है आज मैं आप लोगों को बधाई देना चाहता हूँ और शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ किसलिए आज से पांच साल पहले जब हम चुनाव लड़ने के लिए निकले थे किसी को ये उमीद नहीं थी कि हमारी पार्टी जीतेगी सरकार बनाना तो बहुत दूर की बात है हमारे पास चुनाव लड़ने को पैसे नहीं थे ये आप लोगों का खून पसीना था आप लोगों की कड़ी मेहनत थी आप लोग घर घर गए थे आप मेंसे बहुत सारे लोगों ने नौकरियां छोड़ी थी आप लोगों मेंसे बहुत सारे लोगों ने तीन तीन चार-चार महिने के छुट्टी ली थी उस वज़े से हम इमानदारी से चुनाव लड़ पाए थे और उस वज़े से दिल्ली के अंदर सतर मेंसे सड़ सड़ सीट आई थी और अपनी सरकार बनी थी दोस्तों और उससे शुरू ही थी इस देश के अंदर राजनीती बदलने की एक शुरुआत आप यह सोच के देखो आज दिल्ली के अंदर पूरे देश में सबसे सस्ती बिजली मिल रही है अगर पिछले चुनाव हम लोग बिजली कमपनियों से चंदा लेके चुनाव लड़ते अगर पिछले चुनाव में बिजली कमपनियों से चंदा ले लेते और चुनाव लड़ते बाई साब चुनाव जीतने के बाद मेरी हिम्मत नहीं होती बिजली कमपनियों को कहने की की बिजली के दाम कम करो आज मैं छाती चोड़ी करके बिजली कमपनियों को कहता हूँ खबरदार जो तुमने बिजली के दाम बढ़ाए आज मैं छाती चोड़ी करके कह सकता हूँ क्योंकि मैंने इनसे चंदा नहीं ले रखा मैं इनका गुलाम नहीं हूँ दूसरी पार्टी वाले इनसे चंदा लेके चुनाव लड़ते हैं हम आपके दम पे चुनाव लड़ते हैं आपने हमको आपने चुनाव लड़ाया आपने अपना शरीर गलाया आपने चंदा दिया आपने छुट्टी ली इसलिए चुनाव के बाद आके आप मेर से पूछते हो केजरीवाल जी बिजली के दाम कब कम होएंगे और अगर मैं उन से चंदा लेके करता तो बिजली वाले आके बिजली कमपनी वाले आके पूछते के एजरीवाल जी बिजली के दाम कब बढ़ेंगे है की नहीं है ये एक उधारन दिया है ये उधारन सारी चीजों पर लागू होता है अगर हम आपने लो प्राइवेट स्कूल वालों से चंदा लेके चुनाव लड़ते बाई आप लोगों ने राजनीती बदलने का काम शुरू किया इसकी मैं आप सब लोगों को बढ़ाई देता हूं आपने मा भारती का सीना चोड़ा किया आपकी सरकार ने आपका सीना चोड़ा किया पांक साल के अदर आज पूरी दिल्ली के अंदर जब आपस में लोग बात करते कोई कह दे मैं आम आदमी पार्टी का हूं जनता उसको इज्जत की नजर से देखती है आम आदमी पार्टी का है आपकी सरकार ने आपकी पार्टी की सरकार ने आपका सीना चोड़ा किया और आप लोगों ने माँ भारती का सीना चोड़ा किया दोस्ते इतने काम इतने काम इत दो सो यूनिट बिजली फ्री होगी जनता खुश है नहीं है बंबं हो रही है नहीं हो रही यह तीर थ्यात्रा में जा रहे हैं बुचुर्ग खुश है नहीं है यह मौलाक लेने खुल रहे हैं खुश है नहीं है CCTV कैमरे लग रहे हैं खुश है नहीं है ये इतने गलिया बन गई, नालिया बन गई, सीवर लग गई, पानी की पाइपलन लग गई, खुट रह नहीं है अभी और भी कई काम रह गए जैसे कोपाल जी कह रहे थे पता नहीं इतने काम करा दिये, इतने काम करा दिये पहली बार कोई पार्टी है चोराहे के उपर खड़े हो के जंता से पूछती है भाईया कोई काम खड़ाया हो तो वोट देना और जंता अपने आप लिस्ट गिनाना चालू कर देती है ये भी कर दिया सब के लिए करे ओटो वालों के लिए करे टैक्सी वालों के लिए करे बुजुर्गों के लिए करे और वाईसाब ऐसे ऐसे काम करे जो पूरी दुनिया में भारत तो छोड़ो पूरी दुनिया के चार हजार साल के इतिहास में आज तक कभी नहीं हो कैसे नहीं हुए इतने बड़े स्टर के ओपर दिल्ली में अभी तीन लाख सीसी टीवी कैमरे लग रहे तीन लाख दुनिया के इतिहास में किसी शहर में भारत भारत तो छोड़ा भारत में तो लगे ही नहीं पूरी दुनिया में किसी शहर में एक साल के अंदर तीन लाख CCTV कैमरे कहीं नहीं लगए अब दो लाख स्ट्रीट लाइट लगने जा रही है पंदरह नवंबर से लागू चालू हो जाएगी पूरी दुनिया के किसी शहर में दो लाख स्ट्रीट लाइट कहीं नहीं लगी वाये साथ एक साल के अंदर दो लाख तो छोड़ो न्यू यू यॉर्क के अंदर तो टोटल डेड़ लाख स्ट्रीट लाइट है दिल्ली में दो लाख और लगने जा रही है दो लाख स्ट्रीट लाइट कहीं नहीं लगी अभी दिसंबर तक एक हजार महला क्लिनिक बन के तयार हो जाएंगे पूरी दुनिया के अंदर एक हजार डिस्पेंसरी जिसी शहर में कहीं नहीं लग बनी है अभी बाइस हजार कमरे हमने स्कूलों में बना दिये पान साल में पूरे देश में जितनी सरकारे हैं और केंदर सरकार और सारी BJP की कौंग्रेस की फलानी डिंकी सारे पूरे देश के classroom बना लो दिल्ली में 22,000 classroom बने पूरे देश में मिला के इतने classroom नहीं बने पांच साल के अंदर तो दोस्तों आपकी सरकार ने आपका सीना चोड़ा कर दी, आप गर्व के साथ कह सकते हो कि मैंने मेहनत की थी, वो मेहनत रंग लाईए दोस्तों एक कारिकरता आया मेरे पास बोला जी ये तो सब के लिए ही हुआ मेरे को क्या मिला मैं सोच रहा था अगर भगत सिंग भी ये सोचता कि आजादी तो सब कोई मिलेगी, मैं क्यों सूली पे चड़ूँ गलत तो नहीं कह रहा भाई साथ आज मैं फिर से दोरा रहा हूँ आम आदमी पार्टी आजादी की दूसरी लड़ाई है और हर रोज हमारी परिक्षा होती है हर रोज हर रोज हमारे विरोधी उनको ये लगता है अब तो हम आदमी पार्टी खतम पिछले पान साल में क्या पिछले साथ साल में जब से अन्नाम दोलन चालू हुआ तब से रोज खड़े हो गए अब तो ये खतम हो गए अब तो ये खतम हो गए उनके अंदर ये कमजोरी आए मैं बार बार कह रहा हूं पद और प्रतिष्ठा की कभी भी पद पैसा और प्रतिष्ठा की कभी अन्ना अजारे जी कहते थे ना अपमान पीने की शक्ति होनी चाहिए कहते थे कि नहीं कहते थे इसका क्या मतलब है मैंने एक दिन अन्ना जी से पूछा मैंने का अन्ना जी इसका क्या मतलब है अन्ना जी बोले अगर आपका व्यक्तिकत कोई अपमान करे MLA ने कुछ कहा दिया District In Charge ने कुछ कहा दिया फलाने ने कुछ क्या दिया इसने कुछ कि बोलो उसको पी जाओ अगर हमें पबलिक लाइफ में रहना है तो सौ लोग सौ बात करेंगे आप लोग देखते हो रोज मेरे को कितनी गालियां पढ़ती है चारों तरफ से इतनी गालिया पड़ती है मैं अगर दिल पे लेना चालू कर दू एक ही 24 गंदे में डिप्रेशन में चला जाओंगा मैं मेरे पास कई कारे करता है पलाने ने कह दिया जी मेरा मान सम्मान खराब हो गया जी पलाने ने कह दिया जी पबलिक लाइफ में अपना मान सम्मान कुछ नहीं होता अपने मान सम्मान अगर मेरा मान सम्मान खराब हो गया शिरात को सो जाओ आख बंदगर के उसको खतम कर दो देश का मान सम्मान अगर खराब हो अपनी जान देदो उसके लिए देश के मान सम्मान अपने देश के लिए अपनी दिल्ली के लिए अपने लोगों के मान सम्मान के लिए अपनी जान की बाजी लगाने के लिए तयार अपना मान सम्मान कुछ नहीं है ये बहुत जरूरी है रोज होता है कभी किसी ने कुछ कह दिया कभी किसी ने कुछ कह दिया मैं ये नहीं कह रहा हम सारे इंसान हैं फील भी होता है तकलीफ भी होती है दर्द भी होता है कोई कुछ कह देता है कोई कुछ कह देता है उसको पीने की आदत डालनी पड़ेगी तो अगर कोई किसी को लगता है मेर को क्या मिला ये तो सब को मिला तो दोस्तों अगर आम आदमी पार्टी नहीं आई तो यह जो सब को मिला सारा ही खतम हो जाएगा फिर यह दोसों गलत तो नहीं कह रहा जी यह दोसों यूनिट भी गई 24 गंटे बिजली भी गई मुफ्त पानी भी गया सब का गया लेकिन इससे सबसे बड़ी बात यह है कि देश के अंदर आज यह उमीद पैदा हुई है यह उमीद मर जाएगी दोस्तों सतर साल के बाद आज भारत के अंदर एक उमीद पैदा हुई है क्यार कुछ हो तो सकता है यह चीज बदल तो सकती है तो दोस्तों अब अपने को सब को आज मैं ये देख रहा था दिल्ली में जिस जिस का जिस जिस आदमी का बच्चा सरकारी स्कूल में पढ़ता है आज कुछ भी कोगो हमारा वॉलंटियर बन चुका है दिल से है कि नहीं है जिस जिस आदमी इने अपना इलाज सरकारी अस्पताल में कराया है आज कुछ भी को मन से सीज तो देता है काम तो इन्हों ने अच्छा करा आज जो भी तीर थ्यात्रा पे होके आए है वो सारे आपके कटर वॉलंटियर बन चुके हैं आज जिन जिन लोगों की गलियां बन गई, नालियां बन गई पीने का पाणी आगया इतने लोगों का वो सब लोग आपके वॉलंटियर बन चुके हैं इन सारे वॉलंटियर को इक डूर में पिरोना है सारे तियार वैठे हैं आप एक बार इस सब के बीच में निकल जाओ और इन सब को वॉलेंटियोस को डोर में पिरोने का काम करना है मेरे पाइस अभी एक RSS का बंदा आया उसका बच्चा सरकारी स्कूल में पढ़ता है बोला जी मैं हूँ तो RSS का लेकिन दिल्ली में तो मैं आपको वोट दूँगा गलत तो नहीं कह रहा कितने BJP RSS वाले आपको मिलेंगे जो आज दिल से आपके काम की तारीफ करते हैं करते हैं और कितने BJP RSS वाले कहते हैं कहते जी वोट चुना आप दूसरा था लेकिन दिल्ली के अंदर तो हम आपको वोट देंगे तो दोस्तों अभी मेरे को बहुत खुशी है कि केवल देश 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 दी दुनिया के अंदर अपना नाम हो रहा है अभी मेरे को डैनमार्क जाना था अपने अख़वारों में पढ़ा होगा C40 98 देशों का एक कारेकरम था डैनमार्क में तो हमने दिल्ली में पॉल्यूशन 25 परसेंट कम कर दिया तो वो 98 देशों का जो कारेकरम था उन लोगों ने मेरे को बुलाया बोले जी आके बताओ आप लोगों ने क्या क्या करा ये पॉल्यूशन कैसे कम करा ये और इवन क्या होता है आपने कैसे और इवन करा उन्होंने बुलाया मेरे को इन्होंने जाने नहीं दिया लेकिन मेरे को ज्यादा खुशी इस बात की हुई जब इन्होंने मेरे को जाने नहीं दिया तो वो मेरे पीछे पड़ गया बोले जी वीडियो कॉन्फरेंस निंग से ही बता दो तो आप चाहिए नहीं आने देरे कोई बात नहीं, यह इज़त है आप लोगों की पूरी दुनिया के अंदर, यह इज़त है आम आजमी पार्टिक के कारेकरताओं की पूरी दुनिया के अंदर, यह केजरी वाल की इज़त नहीं है, यह आपकी इज़त है, आपकी मेहनत की यही कमाईए अपने पास और पैसे थोड़ी कमाएं आपने पिछले महीने मनीश सिसोधिया जी को मॉस्को बुलाया उन्होंने वहां भी सौ सवास और देशों की पूरी दुनिया के शिक्षा मंतरी आए हुए थे मनीश सिसोधिया जी को बुलाया भी आप आके बताओ आपने सरकारी स्कूलों में इतना शांदार काम की इन्होंने जाने नहीं दिया ना जाने दें चर्चा तो हो रही है पूरी दुनिया में उनकी चर्चा नहीं हो रही जब मेर को जाने नहीं दिया तो मैं देख रहा था एक इनके नेता खड़े हो के बोले केजरी वाल क्यों जा रहा है ये तो मेर की कॉन्फरेंस है तो भैया तुम्हारे मेर को बुलाई नहीं रहे हम क्या करें वो बुलाई हमको रहे अरे पूरी दुनिया को पता चले गया बीजेपी कैसी पार्टी है वो तुमको नहीं बुलाते हैं एंसीडी वालों को नहीं बुलाते हैं अभी पिछले साल सतिंदर जैन को बुलाया ऐस्ट्रेलिया में बोले जी महला क्लिनिक क्या है पूरी दुनिया में चर्चा हो रही है महला क्लिनिक की नीदर लेंड्स की प्राइम मिनिस्टर महला क्लिनिक देखने आई अपना UN के सेक्रेटरी जनरल प्राइम में हमारे महला क्लिनिक तो उस्ट्रेलिया बुलाया इन्होंने जाने नहीं दिया ना जाने दो हमारे को क्या चर्चा तो हमारी हो रही है पूरी दुनिया में चर्चा तो हमारी नहीं हो रही चर्चे तो पूरी दुनिया में हमारे हो रही है अब अगली लड़ाई है, अब दुबारा मा भारती पोकार रही है आप लोगों को, ये चुनाव केजरीवाल के लिए मत लड़ना, ये चुनाव आम आदमी पार्टी के लिए मत लड़ना, ये चुनाव ये सोच के लड़ना कि आप देश की आजादी के लिए लड़ रहे हो, आज आप देख रहे हो पूरे देश के अंदर क्या महौल है इस महौल के अंदर केवन एक ही आशा की किरन है वो है आम आदमी पाटी अब मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूँ कितने लोग तयार अगले तीन महिने के अंदर अपना तन मन जूट मत बोलना मेरे से आज से जो जो लोग छुटी लेने को तयार है और यह जितने लडाई जगडे पंचायत इसको छोड़ दो अभी थोड़े मेरी बैटी एक कंपनी में कांग करती है मल्टी नेशनल कंपनी में पिछले साल उसने पढ़ाई SPN 9 Newsroom से शुटिक रिपोर्ट